नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से Mithun rashi वालों के लिए कैसा रहेगा जून का मंथ वर्ष 2023। Mithun rashi जो बुध की प्रथम राशि है, बुध एक ऐसा प्लेनेट से है जिसे ग्रहों में कहते हैं राजकुमार, और बुध शुभ के साथ शुभ और अशुभ के साथ अशुभ का परिणाम देता है। आप सब जानते हैं, इसके पहले मैंने कई बार बताया। इस मंथ में आपके राशि से आपके राशिपति एकादश स्थान पे गुरु राहु के साथ बुध महाराज एकादश स्थान यानी लाभ भाव में गोचर करेंगे। ये आपके लिए मेरे मित्र बहुत बड़ा एक प्लस पॉइंट है। बेशक गुरु राहु का एक चंडाल योग बनता है जिसके कारण थोड़ी सी आपके लाइफ में उथल पुथल की स्थिति बन सकती है, लेकिन अर्निंग आप क्षेत्र मैं देख रहा हूं तो काफी हद तक मजबूत रहेगा। शुक्र मंगल की युति आपके द्वितीय स्थान पे रहेगी जो धन और वाणी भाव को मजबूत कर रहा है, लेकिन अपने वाणी पे आपको नियंत्रण रखने की सख्त जरूरत है। कहते हैं ना, एक बार किसी धारदार औजार से व्यक्ति का जख्म पूरा हो सकता है, लेकिन अगर वाणी के द्वारा अगर किसी व्यक्ति को अगर आपने धार दिया है, आपने चोट दिया है, तो उसके जख्म में आप कितने भी मलहम लगा लें बट वो कभी भरता नहीं। कहने का तात्पर्य कि इस मंथ में अपनी बातों को कहने से पहले हर बार आपको ये विचार करने की जरूरत है कि इन शब्दों के द्वारा सामने वाले पे क्या इसका साइड इफेक्ट होगा, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। बात करूं अगर आपके सुख भाव की, बहुत अच्छा है। इस मंथ में आप किसी नए कार्य में कोई नया भवन इत्यादि का निर्माण करना चाहते थे, समय आपका अनुकूल है और ये आपकी कामना, ये आपकी इच्छा मुझे पूर्ण होती हुई दिखाई दे रही है। वाहन इत्यादि अगर लेना चाहते थे तो आप ले सकते हैं। प्रॉपर्टी में कहीं पैसे आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे तो पेपर डॉक्यूमेंट्स को चेक करके ही आप पैसे लगाएं, आपके लिए बेटर होगा। एजुकेशन क्षेत्र की बात करूं, आपकी पत्रिका में डी फाइव चार्ट आपकी राशि से पांचवें घर में अगर मैं देखूं तो चंद्रमा और राहु की युति कहीं ना कहीं ग्रहण योग बना रहा है, यानी आपके प्रेम प्रसंग में थोड़ी सी खटास मुझे दिखाई दे रही है, यानी प्रेम प्रसंग में आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। शिक्षा में भी मन थोड़ा इस मंथ आपका कम लगेगा। संतान इत्यादि की अगर प्लानिंग कर रहे हैं तो इस मंथ में कहीं ना कहीं आपको संतान कंसीव करने में या संतान के द्वारा आपको थोड़ा मुझे कष्ट दिखाई दे रहा है, लेकिन रोग ऋण शत्रु इत्यादि से आपको काफी हद तक छुटकारा मिल सकता है, काफी अच्छा राहत मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन का सुख आपको मिलता हुआ मुझे दिखाई दे रहा, लेकिन कंफ्यूजन के कारण मंथ हाफ के बाद थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको देखनी पड़ सकती है। उस प्रॉब्लम से बचने के लिए आप कान के पक्के बने, अपने कानों से जो चीज सुने आप उन्हीं पे विश्वास करें और जो अपने आंखों से देखें सो उसी पे आप यकीन करेंगे, आपके लिए बेटर होगा। वरना आपके लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर में कहीं ना कहीं तीसरा व्यक्ति इन्वॉल्व होकर के आपके लाइफ को, आपके व्यापार को डिस्टर्ब कर सकता है। भाग काफी अच्छा, अच्छा है, भाग्य आपका काफी हद तक आपको सपोर्ट करेगा। करियर में अगर बात करूं, काफी दिन से अगर आप जॉब लेस हैं तो इस मंथ भरपूर प्रयास करें, आपको एक अच्छी जॉब की तलाश थी, मिल सकती है। लेकिन अर्निंग आप क्षेत्र राहु और गुरु की युति बुध के साथ, जैसा कि मैंने पहले बताया कि बुध आपके राशि से एकादश स्थान पे गोचर कर रहा, अर्निंग आप क्षेत्र मजबूत रहेगा, लेकिन राहु गुरु के साथ कहीं पैसे आपके फंस सकते हैं। द्वादश स्थान की बात करूं तो आपकी राशि से द्वादश स्थान व्यय भाव में थोड़ा इस मंथ आपका पैसा ज्यादा खर्चा होगा। पारिवारिक रिलेशनशिप को आप मजबूत करने का प्रयास करेंगे, किसी बात विवाद से उलझे ना। समय आपका अभी इस मंथ बहुत अनुकूल नहीं है, तो इसलिए मिथुन राशि के जातक क्या करें, हर बुधवार को गणेश जी को आप दुर्वा चढ़ाएं, हरी मूंग चढ़ाएं और हो सके संभव है तो गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें। कर्जे से अगर आप बहुत ज्यादा परेशान हैं तो ब्रह्म मुहूर्त में उठें, सुबह जल्दी उठें, अपने आलस्य को त्याग करके गजेंद्र मोक्ष का पाठ करेंगे। इस मंथ में आपको कुछ नया ऐसा रास्ता मिलेगा जिसके द्वारा आप ऋण को उतार सकते हैं। आपके मन में भी कोई प्रश्न है, कोई सवाल है, आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। अपनी पत्रिका पे संपूर्ण जानकारी मेरे द्वारा आप प्राप्त कर सकते हैं, चाहे वो आपका लव लाइफ हो, करियर हो, परिवार हो, संतान हो या व्यापार हो। जीवन में किसी भी प्रकार की अगर कोई समस्या है मेरे मित्र, उसका कुछ ना कुछ कारण होता है और उसका कुछ ना कुछ निवारण भी होता है। निवारण समय अनुसार अगर कर लिया जाए तो जीवन में उन समस्याओं से बहुत आसानी से आप निकल सकते हैं। तो देर ना करके आप जो स्क्रीन पे नंबर दिया जा रहा है, इन नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए सिर्फ इतना ही। पुनः किसी अन्य राशि अन्य बातों को लेकर के मैं फिर चर्चा करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय सिया राम।